नमस्कार, आपसे मेरा नाम ASHOK VEER यादव एडवोकेट और मैं आप सभी के लिए लीगल एडवाइजरी वीडियोस अपलोड करता हूँ, जो कि आप सब लोग लाइक करते हैं, पसंद करते हैं, शेयर करते हैं और सब्सक्राइब भी करते हैं। अब तक नहीं किया है तुरंत करिएगा, दूसरे लोगों तक भी जानकारी को जरूर शेयर करें। सबसे पहले आज बताना चाहूँगा कि अब से कुछ दिन पहले मैंने एक, एक वीडियो बनाया था जिसमें बताया था कि पति पत्नी एक दूसरे से कितनी दिन दूर रहें जो कि माना जाएगा तलाक। उसी वीडियो के नीचे बहुत सारे कमेंट्स भी आए, कॉल्स भी आए, पूछा कि सर ये तो बताया आपने कितने दिन रह जाए, लेकिन वो दिन कब से स्टार्ट होगा जिस दिन से ये पता लगे कि हमारा जो समय है वो इतना समय अब हो गया है। तो आज मैं आपको वो चीज़ें बताऊँगा जो उस वीडियो में बताया है और उसके साथ और भी चीज़ें हैं जो मैं बतानी भूल गया था और आज मैं उसको एक्सप्लेन कर देता हूँ इस वीडियो में। तो पूरा अंत तक जरूर देखिएगा, नए हैं सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा क्योंकि आप ही के काम की बात है, आप ही के लिए ये चैनल है। सबसे पहले जो पति अपनी पत्नी से बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं या फिर पत्नी बहुत ज़्यादा पति से परेशान होती है, वही तलाक डालता है। ये मतलब कॉमन फिनोमेना देखा गया है कि पति अगर पत्नी से बहुत ज़्यादा पीड़ित है, वो पत्नी सुधर को सुधरने को तैयार ही नहीं है, तो फिर उसके पास एक ही रास्ता होता है कि इस तरह रिश्ता अलग किया जाए। तो वो फिर वो फाइल करता है केस तलाक का, डाइवोर्स का। अब वो चाहे पति हो या पत्नी हो, दोनों में से कोई भी हो सकता है, क्योंकि पीड़ित कोई भी हो सकता है। यहाँ पर ना पति के लिए है ना पत्नी के लिए है। अब यहाँ पर जब पीड़ित कोई भी हो सकता है तो फिर जब आप एप्लीकेशन यानी कि सेक्शन थर्टीन ए के तहत, हिंदू मैरिज एक्ट के तहत आप एक पिटीशन तैयार करेंगे, तो पिटीशन में बहुत सारे लोग, बहुत सारी पत्नियाँ या फिर कोई भी व्यक्ति जो तलाक लेना चाहता है अपने मतलब जो दूसरी पार्टी है उससे, तो उसमें एक ही चीज़ सबसे ज़्यादा डालती है कि मेरे ऊपर क्रूअल्टी करी। सबसे ज़्यादा जो डाय, जो स्ट्रॉन्ग जो ग्राउंड बनाते हैं, कॉमन ग्राउंड बनाते हैं, वो क्रूअल्टी होती है। पत्नी कहती है कि मुझे मारा पीटा, घर से निकाल दिया, ये कर दिया, वो कर दिया, इस तरह की क्रूअल्टी हो गई। उसी प्रकार से पति भी ये कहता है कि मेरे के ऊपर तमाम मुकदमे कर दिए, दहेज कर दिए, फोर नाइन्टी एट कर दिया, डीबी कर दिया, मेंटेनेंस कर दिया, तो मेरे ऊपर क्रूअल्टी हो गई। मेरी माँ के साथ मार पिटाई कर देती है या मेरे साथ मार पिटाई करती है, बदतमीज बोलती है, घर से चली जाती है, आती नहीं है, रहती नहीं है। ऐसी कई चीज़ों की जो जानकारी है वो आप उस पिटीशन में फल में लिखवाते हैं और उसी दौरान ये कहते हैं ये क्रूअल्टी है। क्या क्रूअल्टी का ग्राउंड ये स्ट्रांग है? मैं कहूँगा नहीं, क्योंकि ये ग्राउंड क्रूअल्टी का स्ट्रांग है ही नहीं, क्योंकि ना ही तो अभी कोई कोई केस आपका डिसाइड हुआ है। चाहे फोर नाइन्टी एट का अगर, अगर केस डिसाइड हो गया है तो और आप उसमें बरी हो गए, क्रूअल्टी बन गई। लेकिन अगर नहीं हुए हैं बरी और चल रहा है, अंडर ट्रायल है, तो आप क्रूअल्टी ग्राउंड वो बनता नहीं है, क्योंकि आपने गलत तरीके से उसको पेश किया है, क्योंकि अभी उसको जस्ट मतलब वो अंडर ट्रायल है और आपने बता दिया कि क्रूअल्टी है अभी, तो क्रूअल्टी का आधार नहीं बना सकते उसको। दूसरा डीबी है, मेंटेनेंस और भी केस डाल दिए हैं, तो वो भी आपने बता दिया कि साहब ये डाल दिए इसलिए मुझे पीड़ा होती है, मैं क्रूअल्टी। हालाँकि पीड़ा आपको होती है, लेकिन अकॉर्डिंग टू लॉ वो ग्राउंड जो है वो क्रूअल्टी का नहीं बनता है। अब बात करते हैं कि क्या बनता है।
क्रूअल्टी ग्राउंड या तो आप ऐसा ऐसा कुछ बताएँ कि भाई उसके किसी और के साथ फ़िज़िकल रिलेशनशिप है, या वो किसी और के साथ रह रही है, इस तरीके की कोई आपके पास एविडेंस हो, ये सब चीज़ें अगर आपके पास में हैं तो ठीक है, आपको क्रूअल्टी बन जाती है। लेकिन अगर क्रूअल्टी ग्राउंड नहीं बन रहा है, कोई और ग्राउंड बन रहा है तो उसको देखिए कि कौन सा ग्राउंड बनता है, क्योंकि सेक्शन पाँच में हिंदू मैरिज एक्ट में बताया गया है कि कैसे पत्नी, कैसी पत, मतलब पति पत्नी कैसे होने चाहिए, किस तरीके की सारी सारी कंडीशंस होनी चाहिए, वो ही मैरिज जो है वैलिड मैरिज मानी जाएगी। तो आप सेक्शन तेरह ही पढ़ें और दूसरा सेक्शन पाँच ही पढ़ें, क्योंकि पहले पता लगे कि मैरिज क्या है, शादी क्या है, कैसे होती है, वो पाँच में लिखी हुई है सब कुछ। और उसके बाद कब उस शादी को तोड़ा जा सकता है, क्या आधार है तोड़ने का, वो सेक्शन तेरह में बताया गया है। बस अब इतना आपको कर लेना है। उसके बाद जो है, अब मैं आपको बताऊँ कि कितने दिन पति पत्नी या कितने महीने, कितने साल पति पत्नी एक दूसरे दूर रहें तो ये माना जाएगा कि तलाक हो गया आपका। हालाँकि माना नहीं जाएगा कि आपको फिर भी फाइट करना पड़ेगा, तभी तलाक होगा और हंड्रेड परसेंट होगा। कारण क्या है, क्या रीज़न है उसके पीछे? सबसे पहले कि आपके बीच में जो दूरियाँ हैं उसका जो समय सीमा है वो लगभग दो साल से कम नहीं होना चाहिए, दो साल से एक्सीड करने चाहिए। यानी कि अगर दो साल से ज़्यादा आप अपनी पत्नी से अलग हैं, इसका मतलब एक ग्राउंड बनता है सेक्शन तेरह के तहत डिसर्शन। डिसर्शन मतलब कि एक दूसरे से दूरी। आप क्योंकि पति पत्नी की शादी एक दूसरे कराई जाती है वो इसलिए है ताकि आप दोनों एक दूसरे के साथ में रहें, लेकिन किन्हीं कारणों बस लड़ाई झगड़ा कुछ और ही कारणों बस जो है पति पत्नी दूसरे साथ नहीं रह पाते हैं। तो नहीं रह पाते हैं तो कानून में ये माना गया है कि दो साल से अधिक अगर समय सीमा हो जाती है तो एक ग्राउंड बन जाता है डिसर्शन का, और इस ग्राउंड पर आप आसानी से तलाक ले सकते हैं। तो इस समय पर आपके लिए ये देखना है कि मेरे केस में क्या ये ग्राउंड बनता है या फिर नहीं बनता है। अब आपने देख लिया कि बनता है, तो ये बनता कब से है, कब से आपको पता लगेगा कि दो साल का टाइम जो है वो कंसीडर होगा। ये नहीं कि आप दोनों पति पत्नी ने शादी करी, लड़ाई झगड़ा हुआ, पति अपने घर के बैठ गया, पत्नी अपने घर बैठ गई और दो तीन साल चार साल पाँच साल बीत गए, लेकिन आप पाँच साल बीत गए, चार साल बीत गए, आप कह रहे हैं चार साल बीत गए, हम तो हमारे पास ग्राउंड हो गया। नहीं, आपके पास कोई ग्राउंड नहीं बना है। आप एक दूसरे से अलग रह लिए, चार साल रह लिए, पाँच चार साल रह लिए और आप सोच रहे हैं कि हमारे साथ तो दो साल से ज़्यादा बीत गया, हमारे आ, हमारा तो ग्राउंड बन गया है, हम तलाक ले सकते हैं। नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ये कोई ग्राउंड नहीं बनाया, क्योंकि आपका कोई भी लिखित में ही नहीं, नहीं बताया उसने, पत्नी ने या फिर आपने, कि आप इतने समय से अलग रह रहे हैं। आपको कुछ महिलाएँ हैं या कुछ पत्नियाँ हैं जो जाते ही सीधे अपने एफ I R कर देती हैं, तो उस एफ I R में जो समय दी, दिया दी गई है कि मुझे इस तारीख को घर से बाहर ने मारपीट कर निकाल कर बाहर कर दिया, वो तारीख यानी कि एफ I R दर्ज की गई है वो तारीख, या फिर कोई और केस किया, डी वी मेंटेनेंस ऐसा कोई केस किया, उसमें कोई तारीख लिखाई गई है, उस तारीख को उस डेट से लेकर अगले दो साल तक का समय कभी भी हो जाए, उस दिन ही वही आपका जो है डिसीजन का ग्राउंड बन जाएगा और वही कंसीडर होगा और हंड्रेड परसेंट कंसीडर होगा आपका।
समझे? इस तरीके से चीज़ें आपको करनी है। ऐसा नहीं कि घर बैठे हैं, वो पत्नी भी अपने घर बैठी है, पत्नी भी, पति भी घर बैठा है और आपको दो साल से ज़्यादा हो गए और आप सोच रहे हैं कि ग्राउंड बन जाएगा। ग्राउंड ऐसा नहीं बनेगा। ग्राउंड इस तरीके से बनेगा कि आपको, आपकी पत्नी ने कोई एफआईआर दर्ज कराई है या फिर आपने कोई कराई है, आपने कोई केस डाल दिया, सेक्शन नाइन का डाल दिया, किस तरीके केस डाल दिया, तो वो भी आपने बताया होगा कि भाई इस तारीख से मेरी पत्नी मुझसे अलग है। तो अब ये ग्राउंड आपका बनता है कि आपका डिस्कशन का है। तो आप इसमें अपने भी जो भी डाइवोर्स का पिटीशन आप फाइल करते हैं तो अगर आप क्रूअल्टी है तो क्रूअल्टी तो बताएं बताएं, दूसरा डिस्ट्रक्शन का भी ग्राउंड आप रखें, क्योंकि दो ग्राउंड रखेंगे तो कम से कम कोई ना कोई एक ग्राउंड तो उसमें हो ही जाएगा कि भाई इस समय का जो है इसका उसको फ़ायदा मिले, इसका उसको लाभ दिया जाए। तो ये चीज़ आपको बताना चाहूँगा कि अगर आपकी पत्नी आपसे दो साल से अधिक से समय से अधिक दूर है, मतलब दो साल से ज़्यादा समय से अधिक है और दूर रह रही है, वो आपसे पास नहीं है, तो आप इस आधार पर उसे तलाक ले सकते हैं और अपना जीवन दोबारा से बसा सकते हैं। तो बस मैं इतना कहना चाहूँगा, अगर आपको जानकारी अच्छी लगी है तो तुरंत सब्सक्राइब करें और अगर कोई और, और हमसे जानकारी लेना चाहते हैं, हमारी लीगल एडवाइस लेना चाहते हैं, तो हमारा दिए हुए नंबर पर हमें संपर्क भी कर सकते हैं। आपका वीडियो, आज का वीडियो देखने के लिए आपसे बहुत धन्यवाद।